अभी दुनिया में ये दो चीजे हैं, जो माना वूर्जा का लगभग 95 प्रतिशत हिस्सा ले रही हैं, पैसा और सेक्स. पैसा बस एक साधन है, है न? मनुष्य पैसों में आसक्त नहीं है, वो इस बात में आसक्त है कि पैसा क्या खरीद सकता है, है न? ये उस सशक्तिकरण के बारे में हैं, जो पैसा लाता है, जिसे लोग चाते हैं, वो पैसा नहीं चाते, बलकि वो सशक्तिकरण चाते हैं, जो पैसों से आता है, है न? बहुत एक संसार में ये जो पहुँच और आजादी देता है, लोग उसे ही चाहते हैं इसलिए बात पैसे की नहीं है, बलकि इसके साधन रूप की है हां, तो क्या पैसे के साथ कुछ गलत है? क्या गलत है? हमने ही इसे बनाया है, है ना? हम अब भी अपने लेंदेन को चीज़ों की अदला बदली से चला रहे होते क्योंकि हमारे लेंदेन बहुत जटिल हो गए, चीज़ों की अदला बदली बहुत पेचीदा हो गई इसलिए हमने पैसे बनाये, पैसा बहुत पेचीदा हो गया, इसलिए हमने कार्ट बनाया अगर आपकी जेब में पैसा है, तो ये आपके जीवन को आसान और आराम दायक बना देता है, क्योंकि आपकी जेब में कुछ पैसा है, इसलिए आज आप यहाँ बैठकर आंतरिक विकास वगरे के बारे में सोच रहे हैं। अगर आप बिना पैसों के जोपड़ पट्टी में होते हैं, तो आज आप यहाँ बैठकर शामबवी महामुद्रा नहीं कर रहे होते, है ना? आप उस घर को चलाने के लिए संगर्ष कर रहे होते, या आपके घर में तराने के लिए नाव बना रहे होते, या कुछ पैसा है ना? क्योंकि आपके पास थोड़ा पैसा है, इसलिए आज आप यहाँ बैठ सकते हैं, चाहे बारिश हो रही हो या बाड आने वाली हो, अगर बाड आती है, तो ठीक है, हम होटल में रहेंगे, क्योंकि आपके जेब में थोड़ा पैसा है, इसलिए इतनी ज़्यादा आज़ादी है, कैसा नहीं है? अगर आपके जेब में बिलकुल भी पैसा नहीं होता, तो यह संबब नहीं होता, इसलिए पैसों के साथ कुछ भी ग पैसे को अपनी जेब में रखना जीवन को आसान और अच्छा बनाता है, आप बैट कर ध्यान कर सकते हैं, हाँ, अगर आपके पास इतना पैसा है कि आपको कल अपनी आजीवी का के लिए काम नहीं करना है, तो आप एक महिने की छुट्टी लेकर ध्यान कर सकते हैं, है न, जो प्रव्यक्ति पैसों के लिए कल के भोजन के लिए संघर्ष कर रहा है, अगर वो चाहे तो भी ध्यान नहीं कर सकता, इसलिए आपकी जेब में पैसा होना बहुत अच्छा है, आपके सिर में पैसा, वो एक विकृती है जो आपको नश्ट कर देगा, आपको हर चीज को उसक इस समय मानव क्षमता का लगभग 95 प्रतिशत हिस्सा खा रही है, कैसा है? यहाँ तक के 95 प्रतिशत भी एक दक्यानूसी अनुमान है, हाँ, लगभग 100 प्रतिशत जिस तरह पैसे का आपकी जेब तक होना अच्छा है, उसी तरह अगर सेक्स आपके शरीर में ही रहता है, तो यह अच्छा है, पर अगर यह आपके सिर में गुश जाता है, तो यह एक विकार बन जाता है ये लोगों के सिरों में घुस चुका है ये उनके शरीर में नहीं है ये उनके सिर पर सवार हो चुका है अगर ये उनके शरीर में होता तो ये हर समय नहीं होता ये सिर्फ कभी-कभी होता है ना? ये उनके सिर में घुस चुका है और ये हर समय रहता है ये एक रोग है अगर आपको पता है कि कैसे पैसे को अपनी जेब में और सेक्स को अपने शरीर में रखना है तो आप जीवन को अच्छी तरह जीएंगे आपने इन दोनों चीजों को सिर पर सवार कर लिये हैं अब आप अच्छी तरह नहीं जी सकते हैं आप एक बिमार व्यक्ती की तरह जीते हैं क्योंकि ये भीतर से आप पर राज करता है और आपको कई अलग-अलग तरीकों से नश्ट करता है एक बार जब पैसा और सेक्स आपके सिर में घुच जाता है तो आपके बारे में हर सुन्दर बात छिन जाती है है ना? लोग पैसे ये सेक्स के पीछे पागल है बॉंबे शेयर में ड्राइव कीजिए और देखे हर विग्यापन, हर पत्रिका, हर किताब या तो पैसा ये सेक्स चाया हुआ है कैसा नहीं है? अब ये दो चीजें अगर ये अपनी स्वाभाविक जगा पर आ जाती है जहाएने होना चाहिए तो ये समस्या नहीं है, ये ठीक है इनकी अपनी सुन्दरता है लेकिन अगर आप अपने मन में इनहें बढ़ाते चड़ाते हैं, तो सब कुछ भद्दा हो जाता है इसलिए पैसा एक समस्या बन गया है क्योंकि आप नहीं जानते कि इसे कहां रखें इसे अपनी जेब में रखें ये एक अच्छी चीज है